बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal NandLal और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं astro tak की खास प्रस्तुति Kamal NandLal के महा उपाय जो आपके जीवन को सरल, सुखम और सफल बनाए, सिर्फ Astro Tak पर। दोस्तों, हम आपके लिए लेकर आए हैं एक विशेष टॉपिक, जड़ी बूटी का एक टोटका देगा मानसिक परेशानी से छुटकारा। अब आप बोलेंगे कि ये कैसी जड़ी बूटी का टोटका है साहब, जो मानसिक तनाव, जो मानसिक परेशानी को ही गिरा देगा। देखिए, एक बात हमें समझनी होगी, वो ये है कि हमारा मन जो है, अगर वो ठीक है तो हम कोई भी काम कर सकते हैं, और अगर हमारा मन खराब है, अगर हमारा मन मजबूत नहीं है, अगर हमारा मन आ, किसी भी तरीके से हमारे वश में नहीं है, या मन में किसी तरीके का भी कोई अवसाद है, कोई depression है, कोई बात है, तो ये समझ लीजिए हम जीवन में कुछ भी नहीं कर सकते। कहावत तो सुनी होगी आपने कि मन के हारे हार है और मन के जीते जीत, और चंद्रमा मनसो जातक। चंद्रमा जो है उसका कनेक्शन जो है हमारे मन से होता है, और मन बुद्धि में नहीं होता, यहाँ भी नहीं होता, मन हृदय भी नहीं होता, दिल भी नहीं होता। दिल तो खैर सोचने का काम करता ही नहीं। मन को अंग्रेजी में कहा गया है इनर कॉन्शियसनेस। हमारी अंतरात्मा को भी मन कहा गया है, हमारे थॉट प्रोसेस को भी मन कहा गया है। कहावत सुनी होगी ना आपने, मन लगाकर पढ़िए, और जिस काम में मन ना लगे उस काम को मत करो। बहुत सारी मन पे बातें हैं। देखिए, ये जो मन है ना, ये बड़ा विशेष होता है। ये एग्जैक्टली, और इस मन का मनोविज्ञान में बड़ा महत्व है। पूरा मनोविज्ञान ही जो है वो मन पर टिका हुआ है, और मनोविज्ञान को कहा गया है साइकोलॉजी। तो साइकोलॉजी जो पूरी है वो चंद्रमा पर निर्भर करती है ज्योतिष के दृष्टिकोण से। देखिए, ज्योतिषीय चिकित्सा प्रणाली होती है, ज्योतिषीय चिकित्सा प्रणाली एक अलग तरीके का ज्योतिष है ये। ये अमूमन आम ज्योतिष से थोड़ा हटके होता है, और इसमें बेसिकली रोगों के उपचार जो होते हैं वो ज्योतिष के माध्यम से किए जाते हैं, कुछ उपायों के माध्यम से किए जाते हैं। और मैं मानता हूं कि इस दुनिया में सबसे बड़ा अगर कोई दोष है तो वो मन का विषाद है, क्योंकि अगर आप मन आपके काबू में है तो आप इस दुनिया की हर चीज़ कर सकते हैं, और अगर आपका मन खराब हो गया तो आप कुछ भी नहीं कर सकते। आपको सोने की थाली में घी गुड़ जैसा भोजन भी मिल जाए, श्रेष्ठ भोजन मिल जाए, तो भी हम उस भोजन को खा नहीं पाएंगे अगर हम, हमारा मन जो है वो अगर किसी भी अवसाद में है, किसी भी परेशानी में है। व्यक्ति का जीवन जीना दूभर हो जाता है अगर उसके जीवन में कोई मानसिक परेशानी है। ऐसे में एक विशेष पर्व आता है, उस पर्व को कहते हैं चंद्र दर्शन। चंद्र दर्शन पर्व तब आता है जब अमावस्या के बाद में चंद्रमा पहली बार आसमान में दिखाई देता है, बहुत छोटी सी लकीर के रूप में, उसे ही चंद्र दर्शन पर्व कहते हैं। और ये आता है दूज पर। विशेष रूप से चंद्र दर्शन अगर शुक्रवार, गुरुवार या सोमवार के दिन आ जाए तो ऐसे चंद्रमा के दर्शन करना, उसका पूजन करना और कुछ विशेष उपाय करना आपके मन को ठीक कर देता है, मानसिक समस्याएं मिटा देता है, मानसिक परेशानियों को दूर कर देता है। तो विशेष रूप से 3 मार्च 2022 बृहस्पतिवार के दिन फागुन महीने का चंद्र दर्शन पर्व मनाया जाएगा। ऐसे में मन को कैसे कंट्रोल किया जाए, मानसिक परेशानियों को कैसा दूर किया जाए और वो कौन सी जड़ी बूटी है। देखिए, जड़ी बूटी को कहते हैं शतावरी। शतावरी उसे अलग-अलग नामों से भी जाना जाता है, अंग्रेजी में भी उसके प्रयोग हैं एस्पारगस के नाम से, है ना। शतावरी को सर्वौषधि, सर्वमूल कहा गया है, शतमूल कहा गया है, और ये एक तरीके की जड़ है। और इसका जो कनेक्शन होता है वो होता है चंद्रमा से। एक विशेष आप प्रयोग करें, चंद्रमा का एक नाम सुधांशु भी है, यानी कि अमृत तुल्य। तो क्या करना है आपको, चंद्रमा के उदय होने पर शाम के समय आप चंद्रमा की पूजा वगैरह करके उस पर शतावरी चढ़ाएं, अच्छी खासी, इतनी लगभग लगभग 100 ग्राम, अगर आप मानसिक परेशानी में हैं तो। और उस शतावरी को इकट्ठा करके रख लें और रोज शतावरी का एक टुकड़ा आप नहाने के पानी में डालें और उस पानी से स्नान करके शतावरी को बहा दें। आश्वस्त करता हूं आपको, किसी भी तरीके की मानसिक परेशानी या मानसिक अवसाद है तो निश्चित रूप से वो दूर हो जाएगा। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहें astro Tak. इजाज़त दीजिए। नमस्कार, नमः शिवाय।